Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है, जानेंगे अभी डिवाइन की तरफ से आपके लिए क्या अर्जेंट मैसेजेस आ रहे हैं, डिवाइन आपको क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं राइट नाउ आपकी करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग। तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट मैसेजेस आ रहे हैं आपके लिए डिवाइन की तरफ से। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये टाइमलेस है रीडिंग, ठीक है। जब भी आप यहाँ तक पहुंचेंगे आप देख सकते हैं आराम से। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। King of Cups, Queen of Wands, sorry, Queen of Swords, Five of Cups, Tower and Temperance. यहां से Eight of Wands. Okay, cards आ गए हमारे पास कुछ। देखिए, अभी भी आप लोग टावर मोमेंट फेस कर रहे हो अपनी लाइफ में। अभी भी सारी परेशानियां आपकी लाइफ से नहीं गई हैं। इवन अभी भी अगर आपको लगता है कि आपका कनेक्शन बहुत हद तक स्ट्रांग हो गया है, किसी के भी साथ अगर आपका कोई भी कनेक्शन अगर आप पूछ रहे हैं तो वहाँ पर अभी भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अभी भी सॉल्व नहीं हुई है। अभी भी ट्रस्ट इश्यूज़ कुछ ना कुछ दिख रहे हैं, ठीक है। ये इस वजह से हो रहा है, ट्रस्ट इश्यूज़ वगैरह वगैरह आप इसलिए फेस कर पा रहे हैं क्योंकि अभी टावर मोमेंट आपकी लाइफ में चल ही रहा है। और डिवाइन आपको बोल रहे हैं कि आपको ना अभी अपनी हीलिंग प्रोसेस को कंटिन्यू करना पड़ेगा और चीज़ें ढूंढनी पड़ेगी, सीखनी पड़ेगी, अपने अंदर इम्प्रूवमेंट्स लेकर आने पड़ेंगे। तो अपने इनर वर्क पर, अपने हीलिंग पर focus रखिए। अभी ऐसा नहीं है कि आपने थोड़ा सा अचीवमेंट हासिल कर ली तो मतलब आपका सब कुछ जो प्लान है वो पूरा हो गया। अभी दिख नहीं रहा है ऐसा पूरा होते हुए। आपको अभी और ज़्यादा थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन करने की या फिर अपने करियर में कुछ अच्छा इम्प्रूवमेंट लेकर आने की या फिर अपने चाक्रास पर काम करने की अभी भी ज़रूरत है, क्योंकि टावर मोमेंट अभी भी आपकी लाइफ में चल ही रहा है। ये कभी आपकी लव लाइफ पे इफेक्ट डालता है, कभी आपके करियर में, कभी आपकी पर्सनल लाइफ पर, ठीक है। तो अलग-अलग जगहों पर ये टावर मोमेंट असर छोड़ रहा है अपना। तो इसको ठीक आ, सारी चीज़ें ठीक हो जाएं आपकी लाइफ में, इसीलिए इसका ख़त्म होना बहुत ज़रूरी है, जो कि अभी तक चल ही रहा है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड दिख रहे हो, ठीक है, टेंशन फ्री हो आज आप। आज आपको इतनी टेंशन नहीं हुई, कुछ ना कुछ अच्छा आपने अचीव करा है आज। हो सकता है कोई अच्छा इंटरव्यू गया है या एग्जाम की प्रैक्टिस कर रहे हो तो वो बहुत अच्छे से हुई है आज, ठीक है। लेकिन कुछ अच्छा आज आप बहुत अच्छा सा फील कर रहे हो, आपके चेहरे पे स्माइल मुझे दिख रही है। आज पूरा दिन आपने अच्छा फील किया है।
लेकिन हाँ, आपको पता है कि अभी भी चैलेंजेस यहाँ पर स्टिल हैं, तो आगे मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप इसको, इस पर काम नहीं करोगे तो आपको नेगेटिव फीलिंग आ सकती है, डिमोटिवेशन मिल सकता है, ठीक है। तो अपनी हीलिंग पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए और कोशिश कीजिए कि आप हमेशा अलर्ट रहें, क्योंकि क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, ये बता रही है आपके अलर्टनेस को, ठीक है। और सही तरीके से टाइम को यूटिलाइज करें और बाकी चीज़ें जो आपके आउट ऑफ कंट्रोल हैं उसे सरेंडर कर दें डिवाइन पर। ये आपको करने की ज़रूरत है अभी। ये मैसेजेस हैं आपके लिए। और देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं डिवाइन की तरफ से। Door to romance number thirty three, the temple path. मुझे लगता है ये टावर मोमेंट ना अब आपकी लव लाइफ को इम्पैक्ट कर सकता है, आपकी लव लाइफ पर। थोड़ा सा आप अलर्ट रहें, या हो सके तो अपने पार्टनर के साथ कम्युनिकेशन थोड़ा कम कर दें, क्योंकि हो सकता है अगर लव लाइफ पे इसका असर पड़ा तो आपकी अनबन हो सकती है, आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं। तो कुछ टाइम के लिए कम्युनिकेशन कम कर दो आप, जब तक आपको लगे कि सिचुएशन ठीक नहीं हुई है। ये आप कर सकते हैं। और बाकी आप अपने वर्क पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए। आपकी कम्युनिटी में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको लेकर अच्छी फीलिंग नहीं रख रहे हैं, ओके। एनवी की फीलिंग है, वॉकिंग अवे का कार्ड है। आपको देखो कुछ चीज़ों से आपको दूर जाना पड़ेगा ये विक्ट्री पाने के लिए, फिर चाहे आपका लव कनेक्शन है या फिर आपके आसपास के लोग हैं, ठीक है। आपको दूर जाना पड़ सकता है अगर आप चाहते हैं विक्ट्री आपको मिले, आपकी लाइफ में सक्सेस मिले, आपकी लाइफ में ये रोमांटिक साइकिल शुरू हो जाए आपका, तो आपको कुछ चीज़ों से दूर जाना पड़ सकता है अभी हाल फिलहाल के लिए, ठीक है। ऐसा यहाँ पे आया है। बाकी तो गाइज देखिए, आपकी कम्युनिटी में कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके सक्सेस को लेकर इतना खुश नहीं हो रहे हैं, तो आप किसी के भी साथ अपने फ्यूचर प्लान्स शेयर मत कीजिए, किसी को कुछ मत बताइए, क्योंकि जब बताओगे ही नहीं तो उनको पता नहीं चलेगा और देन कोई नेगेटिव वाइब्स आप तक नहीं पहुंचेगी। आर्केंजल एरियल का सपोर्ट है आपको राइट नाउ, और तभी इतनी पॉजिटिविटी बनी हुई है। और आर्केंजल एरियल आपके मैनिफेस्टेशन में आपकी हेल्प कर रहे हैं, तो जितना हो सके पॉजिटिव वाइब्स फील करा करें, अच्छी बातें बोला करें पूरा दिन में। कुछ भी नेगेटिव आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप बोलिए जो आप चाहते हैं वो हो रहा है, बहुत अच्छे से हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से एफर्मेशंस बोलते रहें। आपकी सारी दुआएं, मन्नतें, प्रेयर, एफर्मेशंस, मैनिफेस्टेशन डिवाइन देख रहे हैं और डिवाइन के पास आपकी सारी आवाज़ पहुंच रही है, तो वो आपको रिस्पॉन्स देंगे। आपके खुद के पर्सन आपके बारे में ओवर थिंकिंग करेंगे आने वाले टाइम में, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि ये आपको इग्नोर करें कुछ टाइम के लिए, तो ऐसे में आप भी इनको इग्नोर ही करके चलें।
और जो भी होगा ये खुद आएंगे आपके पास, ओवर थिंकिंग करेंगे, खुद आपके पास आ जाएंगे, डोंट वरी, क्योंकि कुछ टाइम के लिए आपकी लव लाइफ में टावर मोमेंट चलता हुआ दिख रहा है मुझे, तो इससे घबराना नहीं है। जहाँ पर आपको लगे कि चीज़ें ख़राब हो सकती हैं वहाँ कुछ टाइम के लिए शांत हो जाओ और दूसरी जगह काम करना शुरू कर दो, ठीक है। इसे बोलते हैं स्मार्टनेस। और अभी आपको बहुत ज़्यादा स्मार्ट प्ले करना भी है। बाकी तो गाइज देखो, अभी आप अपनी हीलिंग प्रोसेस पर हो और इसको कंटिन्यू करना भी है, ज़रूरी है बहुत ज़्यादा। लेकिन आज का दिन आपका इतना बुरा नहीं गया है, आज का दिन आपका अच्छा गया है, अच्छी वाइब्स आपने फील करी है आज, और आपको एक अल-, अलग ही, अ, एक पॉजिटिव वाइब्स और एक बहुत ही आपके अंदर आप काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक बने हैं आज के दिन, और आपको फ्यूचर में होने वाली जो भी चीज़ें हैं बिलीव है कि वो अच्छी हो जाएंगी। कुछ इस तरह का एक, अ, बिलीव आपके अंदर, ट्रस्ट बना है आपके अंदर कि ऐसा होगा आपके साथ। लेट्स सी मोर और क्या आपके लिए है यहाँ पर डिवाइन, और क्या बताएंगे आपको। ओके, protection, सुप्रीम protection है आपके पास। ओके, ठीक है, डिवाइन तक आपकी आवाज़ भी पहुंच रही है और डिवाइन आपको protection दे भी रहे हैं। डिवाइन ब्लेसिंग है आपके पास गाइस, protection हो तभी तो इतना खुश फील करा है आज, आज इतना अच्छा फील करा है आपने। आपके पास ना आपका स्पिरिचुअल गोल पूरा हो जाएगा, ठीक है, डोंट वरी, डिवाइन ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। चेंज ऑफ प्लेस, आप जल्दी अपना प्लेस चेंज करेंगे, जल्दी ही, ऐसा मुझे यहाँ पर दिख रहा है। डेथ, मेजर ट्रांसफॉर्मेशंस होंगे आपकी लाइफ में आने वाले टाइम में। तो जो भी आपके अंदर फॉल्स ईगो है उसको हटा दो, ठीक है, एंगर वगैरह जो भी है अपनी, क्योंकि आपको चाक्रास भी बैलेंस करने हैं ना, लाइफ बैलेंस करनी है। तो टेम्परेंस कार्ड बता रहा है कि जब तक ये चीज़ें नहीं हील होंगी तो ये टावर मोमेंट नहीं हटेगा। तो अपनी ओवरऑल पर्सनैलिटी में भी चेंजेस लाने हैं, career में भी चेंजेस लाने हैं, स्मार्टनेस भी दिखानी है अपनी कुछ सिचुएशंस में, अपने फ्यूचर प्लान्स किसी के साथ शेयर नहीं करने हैं, अब तो बिल्कुल भी नहीं करने हैं, बिकॉज अब इतनी अच्छी वाइब आप फील कर पा रहे हो, इतने खुश हो अपनी लाइफ में फ्यूचर को लेकर, इतने दिनों बाद ये खुशी देखी आपके चेहरे पे, तो ये ख़राब नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो किसी के साथ कुछ शेयर नहीं करना। अब गाइस स्मार्ट बनो, अपने अपने तक रखो ये बातें, ठीक है। और जब पूरी हो जाएगी तो दुनिया खुद देखेगी, फिर तो बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। ओके, और देख लेती हूँ मैं क्या है आपके लिए। The Mariam, sorry Mother Mary, Mother Mary, love and peace, यस yes, देखो लव और पीस है ना, तो थोड़ा एंगर वगैरह सब कम कर दो। Let go the need to be right. अगर आपको किसी के साथ कोई आर्ग्यूमेंट हो भी रहा है तो खुद को सही प्रूव करने के लिए उस आर्ग्यूमेंट को मत बढ़ाओ, उसको लेट गो कर दो और शांति को चुनो, ठीक है, क्योंकि मदर हीलिंग पॉसिबल है आपके लिए अभी। ब्रिज, इनर स्ट्रेंथ बढ़ाइए अपनी। Recognise that you have the power. Yes, you have the power guys. और आपके सामने सच्चाई भी आएगी। देखो राधा माँ भी आ गए हैं आज, आपके सामने सच्चाई आएगी। लेडी वीनस बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन अनदर रेलम से भी मिलने वाली है। और राधा माँ अभी भी आपसे देखो यही कह रहे हैं कि आप अपने ना लॉस्ट पार्ट को डिस्कवर करो, रीडिस्कवर करना है। आप भूले बैठे हो कुछ ना कुछ, अपनी खुद की जानकारी, खुद की ऐसी पीस ऑफ knowledge, ठीक है, आप भूले बैठे हो, उसको आपको डिस्कवर करना है और अपने साथ एक अच्छा एक बॉन्ड, एक अच्छी रिलेशनशिप खुद के साथ भी फील करनी है, ताकि आप दिन हर दिन हैप्पीनेस फील कर सको, खुश रह सको। खुश रहना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो ये सारी, ये सारे मैसेजेस थे आपके लिए। आई होप कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और आपको पसंद आई होगी। तो अगर आप यहाँ नए हैं चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप सभी मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।